बॉलिवर्ट इंडस्ट्री में वेटिरियन एक्रस शर्मिला ठेगोर के घर पर एक बफर से नधी सी खुशियाने वाली है नधी सी वो खुशियान जो की करीना कपूर खान सैफली खान के साथ देने वाली है अपनी प्यारी से बवू करीना की प्रिग्निंसी के लास्ट मन तक जब करीना के साथ दिखाई नहीं दे रही है शर्मिला ठेगोर सवाल खड़ा हुआ है कि क्या शर्मिला करीना और सैफ की नए घर पर अब तक नहीं पहुँची है क्योंकि जैसा कि आप जानते ही है कि करीना बांजा में क्लीनिक अपने फैमली डॉक्टर से मिलने पौटी से हद बिगडने पर रूटीन चेक अप के लिए इसके बाद करीना कपूर खान की हालचाल जानने के लिए उनकी मौम बविता कपूर भी करीना के न्यू रेसिडेंस में पौटी लेकिन सवाल ये खड़ा हुआ है कि करीना कपूर खान और सैफली खान जो अपने दूसरे बेबी का बहुत ही बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं क्या उनके घर पर करीना कपूर खान की सासुमा अब भी मौजूद नहीं है वल अगर ऐसा है तो क्यों है ऐसा क्योंकि करीना कपूर खान के फैंस की बात की जाए तो वो सब करीना कपूर खान की प्रिगनिंसी के इस नौ महीना पूरा होने के बाद उनकी जिलीवरी का दिल ठाम कर इंतजार कर रहे हैं ऐसे एक्साइटेर तो शर्मिला टेगोर भी है उतनी लेकिन बहु के साथ खड़ेना होकर ऐसे मुश्किल समय में बड़े सवाल खड़े कर रही है शर्मिला क्योंकि शर्मिला जादा तर पटोदी पैलेस में रहती है राज़ानी दिल्ली में अपने आलिशान बंगले में वक गोजार नहीं पाती नेक्स्ट नाई निजरूम से त्रप्तिक रिपोर्ट